हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 11 का math chapter 8 binomial theorem exercise 8.2 का Question no.7 देखेंगे। चलिए देखते हैं Question no.7 क्या है। Find the middle term in the expansion of 3 minus x cube by six के होल पावर सेवन है। तो हम लोग ने सबसे पहले इसको लिख लिया। अब इसको क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे किससे, ए प्लस बी के होल पावर एन से, क्योंकि हम लोग को middle term फाइंड करना है। क्या फाइंड करने क्या है, middle term ना। तो चलिए देखते हैं कैसे फाइंड करेंगे। अब कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, a equal to three, b equal to minus x cube by six और एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, सेवन, एन इक्वल टू सेवन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए हम लोग का एन क्या है, ओड नंबर है, क्या है, ओड है। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे हेयर एन इज, हम लोग का क्या है, एन क्या है हम लोग का, odd, n is odd, so there are, there are two middle term. इसके कितने middle term होंगे, दो। कौन कौन से, एक n plus one divided by two और एक कौन सा होगा एंड, और एक कौन सा होगा उसको भी लिख देते हैं n plus one by two और यहाँ पे प्लस वन। अब चलिए हम लोग यहाँ पे कैसे फाइंड करेंगे, चलिए देखते हैं middle term हम लोग यहाँ पे देखेंगे। Middle term देखिए क्या हो जाएगा हम लोग का, ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए हम लोग का पहले क्या है, एन प्लस वन अपॉन में टू है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे चलिए देखते हैं। क्या एन का वैल्यू कितना है, सेवन प्लस वन अपॉन में टू कितना हो जाएगा, एट बाई टू, कैंसिल हो जाएगा, टू वन टू, टू फोर ज़ा एट, कितना आ गया, फोर, फोर आ गया, फोर्थ टर्म आ गया। अब इसमें इसको भी देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे क्या होगा, एन प्लस वन अपॉन में टू प्लस वन, ठीक है। अब क्या होगा देखिए यहाँ पे एन प्लस वन, इसको हम लोग निकाला कितना है, फोर आया, इसको हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, या तो आप क्या करिए एन के प्लेस में सेवन प्लस वन अपॉन में टू प्लस वन, यहाँ पे क्या होगा, ये हो जाएगा eight by two plus one, यहाँ क्या कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा फोर प्लस वन, कितना हो जाएगा five, fifth term, fourth term आया, फिफ्थ टर्म आया इसका, ठीक है। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, जनरल टर्म लिखेंगे। क्या लिखेंगे, जनरल टर्म लिखेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे जनरल टर्म लिखेंगे हम लोग, क्या हो जाएगा टी आर प्लस वन और यहाँ पे एन सी आर ए के पावर एन माइनस आर और बी के पावर आर, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब हम लोग क्या निकालना है, टी फोर निकालना है ना, टी फोर निकालना है, यानी कि इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, टी थ्री प्लस वन, इस तरीके से हम लोग इसको लिख सकते हैं। यहाँ पे क्या होगा, आर का वैल्यू क्या आ गया, थ्री आ गया, आर का वैल्यू थ्री आ गया, आर का वैल्यू क्या आ गया, थ्री आ गया। अब यहाँ पे देखिए एन क्या है, सेवन सी, आर कितना है हम लोग का, आर कितना है, आर देखिए थ्री है, क्योंकि हम लोग फोर टर्म निकालना तो इसको कैसे लिखेंगे, थ्री प्लस वन लिखेंगे तो होगा फोर। अब यहाँ पे ए कितना है, ए हम लोग का हम लोग ने निकाला है कितना, कंपेयर किया थ्री, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ए कितना है हम लोग का थ्री, और ए एन कितना है, एन हम लोग का है सेवन और माइनस आर, आर कितना है हम लोग का थ्री, बी कितना है हम लोग का माइनस एक्स के क्यूब बाय सिक्स के होल पावर are कितना है, थ्री है, आर कितना है थ्री। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे क्या हो जाएगा, देखिए सेवन, इसको सॉल्व करेंगे सेवन फैक्टोरियल अपॉन में थ्री फैक्टोरियल, यहाँ पे सेवन माइनस थ्री फैक्टोरियल, यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री के पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, थ्री के पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। और यहाँ पे क्या होगा, ये इसके पावर नाइन हो जाएगा, माइनस एक्स के पावर नाइन हो जाएगा और अपॉन में क्या हो जाएगा, इसके सिक्स के पावर क्या हो जाएगा, सिक्स के पावर थ्री हो जाएगा। अब चलिए इसको मैं आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख देता हूँ, फिर इसको आगे सॉल्व करेंगे हम लोग। तो चलिए मैंने आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख दिया, अब इसको सॉल्व करेंगे। देखिए सेवन फैक्टोरियल को हम लोग कैसे लिखेंगे, seven into six into five into four factorial upon में क्या होगा, यहाँ पे देखिए थ्री फैक्टोरियल कैसे लिख सकते हैं, three into two into one, फिर इंटू यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर फैक्टोरियल इंटू यहाँ पे क्या होगा थ्री के पावर फोर, यानी कितना हो जाएगा थ्री के पावर फोर एट्टी वन। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए माइनस एक्स के पावर नाइन, माइनस एक्स के पावर नाइन है, ठीक है। तो इसको देखिए क्या करेंगे, इसको ऐसे ही लिख देते हैं माइनस एक्स के पावर नाइन। अब यहाँ पे क्या है, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, थ्री इसको सॉरी इसका सिक्स के सिक्स के अगर हम लोग क्यूब करेंगे, सॉरी सिक्स का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा हम लोग का, सिक्स का क्यूब करेंगे तो टू हंड्रेड सिक्सटीन, कितना हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन हो जाएगा। तो अगर सिक्स का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन हो जाएगा। अब चलिए हम इसको आगे सॉल्व करेंगे। फोर फैक्टोरियल से फोर फैक्टोरियल कैंसिल, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, ये कितना हो जाएगा थर्टी फाइव हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा इंटू क्या हो जाएगा एट्टी वन और इंटू माइनस एक्स के पावर नाइन अपॉन में क्या आ जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन आ जाएगा। अब चलिए हम लोग इसको आगे देखते हैं। चलिए जो कैंसिल होगा उसको कैंसिल कर देते हैं, देखते हैं थ्री से कैंसिल होगा क्या, ये थ्री से कैंसिल हो रहा है, ये भी थ्री से कैंसिल हो जाएगा। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स, फिर थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा, फिर से थ्री से कैंसिल हो रहा है, थ्री टू जा और ये थ्री फोर जा, थ्री टू जा सिक्स, वन यहाँ गया थ्री फोर जा ट्वेल्व, यहाँ पे थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और ये कितना हो जाएगा फिर थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और थ्री थ्री जा नाइन। यहाँ पे क्या आ गया हम लोग का, क्या क्या बचा उसको लिख देता हूँ, thirty five into three into minus x के पावर नाइन अपॉन में एट। अब इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे कितना होगा देखिए थ्री फाइव जा फिफ्टीन का वन नाइन और वन टेन हो जाएगा, माइनस इसको माइनस कर देते हैं एक्स के पावर नाइन अपॉन में एट। ये आ गया हम लोग का, ये क्या आ गया हम लोग का टी थ्री प्लस वन आ गया। अब हम लोग कौन सा टर्म जाना था, फाइव फिफ्थ टर्म जाना था, क्या निकालना था फिफ्थ टर्म ना, दो टर्म आया था, एक आया था फोर्थ और एक आया था फिफ्थ। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे कौन सा फिफ्थ टर्म। इसके लिए भी इसको हम लोग कैसे लिखेंगे देखिए, इसके लिए भी जनरल टर्म लिख देते हैं। जनरल टर्म क्या होगा हम लोग का, ध्यान से देखेंगे तो जनरल टर्म हम लोग का हो जाएगा, हम लोग का टी आर प्लस वन क्या हो जाएगा, एन सी आर ए के पावर एन माइनस आर और बी के पावर आर। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, हम लोग क्या चाहिए, टी टी फाइव चाहिए ना, टी फाइव चाहिए, तो हम लोग इसको कैसे लिखेंगे, टी फोर प्लस वन लिखेंगे, टी फोर प्लस वन, यानी कि आर का वैल्यू क्या हो गया यहाँ पे, आर का वैल्यू क्या हो गया, फोर हो गया। तो यहाँ पे हम लोग पुट कर देंगे, एन हम लोग कितना था, एन हम लोग का सेवन था, सी कितना हम लोग, सॉरी सी आर कितना है, फोर आया, ए का वैल्यू कितना था, थ्री था, एन कितना था, सेवन माइनस आर कितना है, आर फोर है। ये जो हम लोग ने निकाला था शुरू में, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग ने निकाला था ए का वैल्यू थ्री, बी का value minus three, minus x के पावर थ्री बाई सिक्स और एन का वैल्यू सेवन, वही चीज़ हम लोग यहाँ पे पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा कि कहाँ से आया। बी का वैल्यू माइनस एक्स के पावर थ्री अपॉन में सिक्स, इसका पावर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, सेवन फैक्टोरियल अपॉन में फोर फैक्टोरियल, यहाँ पे सेवन माइनस फोर फैक्टोरियल, यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंटू थ्री के पावर कितना हो जाएगा, यहाँ पे थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इंटू कर देते हैं, माइनस एक्स के इसके पावर कितना हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व हो जाएगा, और ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये सिक्स के पावर फोर हो जाएगा, सिक्स के पावर फोर हो जाएगा। अब चलिए इसको मैं आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख देता हूँ, फिर इसको सॉल्व करेंगे। चलिए मैंने आपके लिए लिख दिया, अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, क्या होगा देखेंगे। सेवन फैक्टोरियल को कैसे लिख सकते हैं, seven into six into five into four factorial upon में फोर फैक्टोरियल, यहाँ पे कितना बचेगा, थ्री फैक्टोरियल। थ्री फैक्टोरियल कैसे लिख सकते हैं हम, चलिए मैं एक बार थ्री फैक्टोरियल लिख ही देता हूँ तो कंफ्यूज हो जाएगा आप लोग। थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, इंटू यहाँ पे देखिए पावर क्या इवन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, एक्स के पावर ट्वेल्व हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए इस, देखिए इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, सिक्स का स्क्वायर इंटू सिक्स का स्क्वायर, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग अलग करके, क्योंकि देखिए अगर इसको सॉल्व करेंगे बेस क्या समान है, पावर को क्या करेंगे ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा, सिक्स के पावर फोर ही आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाता है, इसको कैंसिल कर देते हैं, जो बच रहा है उसको लिख देते हैं seven into six into five upon में थ्री फैक्टोरियल कैसे लिख सकते हैं, three into two into one into यहाँ ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का एक्स के पावर ट्वेल्व अपॉन में इसको कैसे लिख सकते हैं, थर्टी सिक्स, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स इंटू सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। अब इसको सॉल्व कर देते हैं, जो कैंसिल है उसको कैंसिल कर देते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू वन जा टू, टू वन जा टू हो गया, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री और ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स। फिर और कैंसिल कर देते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब हम लोग का यहाँ पे कितना बचा देखते हैं, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव और यहाँ पे क्या बचा एक्स के पावर ट्वेल्व, एक्स के पावर ट्वेल्व और अपॉन में कितना हम लोग का four into sorry twelve into four, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं थर्टी फाइव अपॉन में कितना हो जाएगा फोर, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट बारह कम बारह चौबीस अड़तालीस, ठीक है, एक्स के पावर ट्वेल्व, ये हम लोग का क्या आ गया टी फोर प्लस वन, ये हम लोग क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप लिख भी सकते हैं, हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे माइनस वन जीरो फाइव अपॉन में एट इंटू में एक्स के power nine and thirty five by forty eight x के पावर ट्वेल्व, ये हम लोग क्या है are the middle term, middle term, ये हम लोग क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.